हेलो एवरीवन, आप देख रहे हो allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक शिक्षा एवं सदाचार। ये आपका नाइन से ट्वेल्थ क्लास तक के एग्जाम में आपका निबंध आता है, तो आपने डेढ़ सौ या दो सौ शब्दों में लिखना होता है। तो देखिए, सबसे पहले आप लिखेंगे प्रस्तावना। प्रस्तावना में आप लिखेंगे सदाचार एक ऐसा विषय है जो हर मनुष्य को ज़रूर सीखना चाहिए और इसकी उपयोगिता हर उम्र के लोगों को कहीं ना कहीं ज़रूर ज़रूर होती है, ज़रूरत होती है। सदाचार का अर्थ अपने से बड़ों की बात मानना, अपने व्यवहार में सहायता और दूसरों का निस्वार्थ भाव से सेवा करना आदि होता है। एक सदाचारी व्यक्ति सदैव जीवन में नाम कमाता है और उससे मरणोपरांत भी याद किया जाता है, यानी कि मरने के बाद भी उसे याद किया जाता है अगर आपका आचरण अच्छा है तो। ठीक है। सदाचार का महत्व हमारे जीवन में बहुत अधिक होता है। कई बार लोग हमें हमारे नाम से अधिक व्यवहार से जानते हैं। सभी को पता है नाम से अधिक हमारा क्या व्यवहार अच्छा है तो सभी लोग हमें व्यवहार से ज़्यादा जानते हैं। हमारे बोलने के अंदाज मात्र से सामने वाला हमारे व्यवहार का अंदाज़ा आसानी से लगा सकते हैं। हमारे बोलने से ही क्या है, सामने वाले हमारे बैकग्राउंड यानी कि हमारी परवरिश का अंदाज़ा लगा सकता है कि आपका व्यवहार कैसा होगा, कैसे आपके घर वालों ने आपको संस्कार दिए हैं। हो सकता है कि आप बहुत ही भले इंसान हो, क्या पता आपने बहुत दान किया हो, परंतु यदि आपके व्यवहार में एक सही लहजा नहीं हुआ तो सब व्यर्थ है, यानी कि सब बेकार है। सदाचार आपके व्यक्तित्व को परिभाषित करता है। जीवन जीने का सही तरीका। कई बार लोगों को यह बात सताती है कि जीवन को सही तरीके से कैसे जिया जाए, तो उत्तर यह है कि एक व्यक्ति को अपने जीवन में अच्छा आचरण, वाणी में मधुरता और जीवन को संयम के साथ जीना चाहिए। आप देखिए निष्कर्ष में सदाचार की अपने जीवन में अपने जीवन में अपनाना सदाचार को है।
अपनाना बहुत ही बड़ी बात है और यह अचानक नहीं आता। इसके लिए एकांत में बैठ के मंथन करना पड़ता है। समाज को अपना परिवार समझना पड़ता है और इस प्रकार दूसरों की मदद कर के हम सदाचार का पालन कर सकते हैं और समाज में अपनी एक अलग पहचान बना सकते हैं। तो ये था आपका शिक्षा एवं सदाचार पर छोटा सा निबंध। I hope helpful रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.